Hello students welcome to MOS classes आज हम एट्थ क्लास मैथ एनसीईआरटी के चैप्टर नंबर 13 की एक्सरसाइज 13.2 का फ़र्स्ट क्वेश्चन करेंगे। तो फ़र्स्ट क्वेश्चन में हमसे कहा गया है which of the following are inverse proportions हमें यहाँ पर कुछ पार्ट्स दिए गए हैं, कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं और हमसे पूछा गया इनमें से कौन से इनवर्स प्रोपोर्शंस हैं। तो इस चैप्टर की जो बेसिक एक्सरसाइज की वीडियो है स्टूडेंट्स उसमें हमने आपको समझाया था कि इनवर्स प्रोपोर्शन क्या होते हैं, कि जब एक चीज़ के बढ़ने से दूसरी चीज़ कम होती है या एक चीज़ के कम होने से दूसरी चीज़ बढ़ती है तो इसे हम क्या कहते हैं? इनवर्स प्रोपोर्शन तो यहाँ पर हम चेक करते हैं कि ये गिवन जो हमें क्वेश्चन है, ये इनवर्स प्रोपोर्शन है या नहीं। फ़र्स्ट क्वेश्चन में जितने भी पार्ट है, हमें सबको चेक करना है। फ़र्स्ट पार्ट कहता है the number of workers on a job and the time to complete the job तो यहाँ पर हमसे कहा गया है कि नंबर ऑफ़ वर्कर्स किसी काम पर अगर लगे हुए हैं और जो टाइम लगता है कंप्लीट करने में उस जॉब को तो इसमें हम चेक करते हैं कि ये इनवर्स प्रोपोर्शन है या नहीं। देखिए, अगर वर्कर, ये एग्जांपल के थ्रू हमने समझाया है कि अगर मान लीजिए वर्कर टेन है तो उनको टाइम लगता है, अगर ये टाइम हम डेज़ में ले रहे हैं कि उनको टाइम लगता है डेज़ में, कितना टाइम लगता है? दस दिन लगते हैं। तो अगर हम इसको डबल कर देते हैं, देखिए वर्कर बीस हो गए तो यहाँ पर काम पाँच दिन में खत्म हो रहा है। और अगर वर्कर्स टेन की बजाय उसका हाफ़ फाइव कर रहे हैं तो टाइम में बीस दिन लग रहे हैं। इसका मतलब देखिए यहाँ पर क्या हुआ, वर्कर को बढ़ाया गया तो टाइम कम हो गया, और यहाँ पे वर्कर को टेन से फाइव किया गया, यानी वर्कर कम किए गए तो टाइम 10 से 20 दिन का हो गया, यानी टाइम बढ़ गया। यानी जब चीज़ बढ़ रही, एक चीज़ बढ़ रही है तो दूसरी चीज़ कम हो रही है, या फिर एक चीज़ कम हो रही है तो दूसरी चीज़ बढ़ रही है। तो ये कौन सा प्रोपोर्शन हुआ स्टूडेंट्स? ये हुआ इनवर्स प्रोपोर्शन। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं therefore it is a case of inverse proportion. अब हम इसका सेकंड पार्ट देखते हैं। सेकंड पार्ट में स्टूडेंट्स हमसे कहा गया है the time taken for a journey and the distance travelled in a uniform speed, कि कितना टाइम लगता है किसी जर्नी में, जर्नी यानी कोई रास्ता तय करने में, किसी सफ़र में, and the distance travelled in a uniform speed. और यहाँ पर हमसे यह भी कहा गया कि जो स्पीड है वो एक ही है, यानी कि अगर आप, यानी कि अगर आप स्पीड को सेम रखते हैं तो डिस्टेंस और टाइम कि क्या वो इनवर्स प्रोपोर्शन में आते हैं या नहीं, तो ये भी हमने एग्जाम्पल के थ्रू समझाया है। देखिए अगर आप 10 घंटे में दूरी कवर कर रहे हैं तो 10 घंटे लगाकर आपने 200 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर किया, ठीक है, ये किलोमीटर में डिस्टेंस हमने लिया हुआ है यहाँ पर, ठीक है, यानी 10 10 घंटे में 10 आवर्स में 200 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर किया। अगर हम टाइम को डबल कर दें तो आप डिस्टेंस भी तो ज़्यादा कवर करेंगे, तो 20 घंटे में कितना डिस्टेंस होगा, 400 किलोमीटर। अगर हम टाइम कम कर देते हैं, टाइम 10 आवर्स से हमने 5 आवर कर दिया स्टूडेंट्स, तो डिस्टेंस हो गया 100 किलोमीटर। देखिए जब टाइम को 10 से बढ़ाया गया, टाइम बढ़ा तो डिस्टेंस भी बढ़ा। यहाँ पे टाइम 10 से 5 हुआ, टाइम कम हुआ तो डिस्टेंस भी कम हुआ।
तो स्टूडेंट यहाँ पर एक चीज बढ़ने से दूसरी चीज बढ़ रही है और एक चीज घटने से दूसरी चीज घट रही है, तो ये इनवर्स प्रोपोर्शन नहीं है, ये Direct proportion है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे it is a case of direct proportion not inverse proportion. ये एक Direct proportion का केस है, इनवर्स प्रोपोर्शन का केस नहीं है। थर्ड पार्ट देखते हैं स्टूडेंट्स कि यहाँ पर हमें दिया हुआ एरिया ऑफ कल्टीवेटेड लैंड, यानी वो जमीन जहाँ पर आपने खेती करी, एंड द क्रॉप हार्वेस्टेड, और कितनी आपने वहाँ फसल उगाई। देखिए एरिया ऑफ कल्टीवेटेड लैंड यानी जमीन कितनी है आपके पास और उस पे आपने कितनी क्रॉप उगाई, यानी कितनी क्रॉप आप उगा पाए। सीधी सी बात है, यहाँ पर देखिए अगर एरिया आपके पास ज्यादा होगा, मान लीजिए कि दो किसान है, एक के पास ज्यादा जमीन है तो वो ज्यादा जमीन है तो ज्यादा खेती कर सकता है, और अगर दूसरे के पास कम जमीन है तो वो कम खेती कर सकता है। देखिए एरिया कल्टीवेटेड अगर बढ़ेगा तो क्रॉप हार्वेस्टेड भी बढ़ेगी, आप ज्यादा क्रॉप उगाएँगे और ज्यादा क्रॉप काटेंगे वहाँ से। अगर एरिया कल्टीवेटेड यानी कि आपके पास जमीन खेती के लिए अगर डिक्रीज होगी, कम होगी, तो उस पर फसल भी कम हो जाएगी। जो हार्वेस्टेड क्रॉप है, जो खेती करी है आपने, उसकी भी संख्या कम हो जाएगी। यानी एक चीज बढ़ रही है तो दूसरी बढ़ रही है, एक चीज कम हो रही है तो दूसरी कम हो रही है। तो ये भी इनवर्स प्रोपोर्शन नहीं है। ये कौन सा प्रोपोर्शन है स्टूडेंट्स? ये Direct proportion है। तो यहां हम लिखेंगे therefore it is a case of direct proportion not inverse proportion. अब हम इसका फोर्थ पार्ट देखते हैं। फोर्थ पार्ट में हमसे कहा गया है the time taken for a fix journey and the speed of the vehicle, यानी कि अगर स्पीड का और टाइम का हम रिलेशन बनाए तो वो कैसा बनेगा कि यानी स्पीड कम होती है तो टाइम ज्यादा लगेगा या कम लगेगा, या स्पीड बढ़ती है तो टाइम पर क्या फर्क पड़ता है। तो यह एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं। देखिए ये टाइम का पार्ट लिया हमने, ये स्पीड है, स्पीड हमने किलोमीटर पर आवर में ली है, टाइम हमने आवर में लिया है। तो अगर एक घंटा, अगर आप एक घंटे में डिस्टेंस कवर करते हैं कोई, तो आपकी स्पीड कितनी है यहाँ पर 50 किलोमीटर पर आवर। तो आप ये कह सकते हैं कि 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से अगर आप चलते हैं तो आपको एक घंटा लगता है किसी जर्नी को पूरा करने में, किसी सफर को पूरा करने में। अगर आप स्पीड बढ़ा देते हैं, 100 किलोमीटर पर आवर कर देते हैं, तो टाइम आधा रह जाएगा, टाइम कम हो गया। और अगर आप स्पीड 50 से कम कर देते हैं, 25 किलोमीटर पर आवर, तो टाइम देखिए बढ़कर 2 आवर हो गया। यानी एक चीज बढ़ रही है तो दूसरी कम हो रही है। फिर यहाँ पर ये चीज कम हुई तो ये चीज 1 से 2 यानी बढ़ गई। यानी एक चीज कम होने पर दूसरी बढ़ रही है और एक चीज बढ़ने पर दूसरी चीज कम हो रही है। Therefore it is a case of inverse proportion. इसलिए क्या हुआ, ये इनवर्स प्रोपोर्शन का केस हुआ। अब हम इसका फिफ्थ पार्ट देखते हैं students, the population of a country and the area of land per person, यानी किसी देश में जो जमीन है उसका क्या रिलेशन है, किस तरह का प्रपोर्शन है किसके साथ, area of land per person के कितने लोगों के लिए कितनी जमीन है। इसको आप ऐसे ले सकते हैं कि मान लीजिए आप एक कमरे में दो लोग रहते हैं तो आपके लिए काफी जगह है उसमें, लेकिन उसी कमरे में अगर 20 लोगों को कहा, कहा जाए रहने के लिए तो उनके लिए जगह कम पड़ जाएगी, यानी कि पॉपुलेशन बढ़ गई तो जगह कम पड़ गई। तो यहाँ पॉपुलेशन और area of land per person, एक इंसान के रहने के लिए कितनी जगह, वो रिलेशन हमें पता करना है। तो सीधी सी बात है कि अगर पॉपुलेशन बढ़ेगी स्टूडेंट्स तो area of land per person, हर इंसान के लिए जो प्रति व्यक्ति जो इसमें ज-, जमीन होगी वो कम हो जाएगी, और अगर पॉपुलेशन कम होगी तो जमीन बढ़ जाएगी उस हर इंसान के लिए। इसका मतलब एक चीज बढ़ रही है तो दूसरी कम हो रही है, और एक चीज कम हो रही है तो दूसरी बढ़ रही है। तो ये कौन सा प्रोपोर्शन हुआ, ये इनवर्स प्रोपोर्शन हुआ। तो यहां हम लिखेंगे therefore it is a case of inverse proportion. I hope students आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.